अब भारत बनाम और च्टेलिये के बीच में तीसरे टीटुएंटी मैच हैदरावाद में खेला जाना है और इस टीटुएंटी मैच के लिए क्या बड़े बड़े चेंजर्स होने वाले हैं इस वीडियो में हम यही बात करेंगे मनीस पांडे को टीम में जगह मिलना मुस्किल लग रहा है क्योंकि मनीस पांडे को लगाता है टीम में रखा जाता है और वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं तो वहीं दूसरे बड़े चेंज की बात करें तो जो है केदार जाधो का केदार जादु को भी लगातार मौका दिया जा रहा है उने प्लेइंग 11 वे रखा जा रहा है और वो अपनी performance के हिसाब से कम ही runs बना रहे है तो भी जस तोर पर जस नंबर पर केदार जादु बल्लेवाजी करने आते हैं उस नंबर पर उनसे strong बल्लेवाज चाहिए तो वहीं तीसरा सबसे बड़ा चेंज है जिहां दोस्तों ये बेहत बड़ा चेंज है और इसका अंतिजार आपको बेसबरी से होगा क्योंकि ये चेंज है महेंसिंग धौनी का जिहां दोस्तों महेंसिंग धौनी इस बेटिंग लाइनप में नंबर चार पर बल्लेवाजी करते हुए दिख सकते हैं क्योंकि महेंसिंग धौनी को लगाता है नीचे बल्लेवाजी करने के लिए बुलाया जा रहा है और टीम जब पहले ही आउट हो जाती है तो महेंसिंग धौनी क्या कर पाएंगे तो इसी से बचने के लिए विराट कोली अब इस मैच में महेंसिंग धौनी को ऊपर भेजना पसंद करेंगे तो दोस्तों ये तो होंगे तीन बड़े बदलाव टीम इंडिया की प्लेइंग 11 तो दोस्तों आपको कौन सा बड़ाउ सबसे ज़्यादा पसंद आया और आथ इस मैच के लिए टीम इंडिया में क्या बड़ाउ करना चाहेंगे कमेंट बाक्त में जरूर कमेंड करें झाल झाल झाल